नमस्कार दोस्तों, STUDY ZONE EDUCATION के यूट्यूब चैनल पे आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे आज के दिन भर के मोस्ट इंपॉर्टेंट current affairs के बारे में। तो ध्यान से देखिएगा इस पूरे वीडियो को। अगर आप किसी भी गवर्नमेंट जॉब एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं जिसमें current affairs पूछी जाती है, तो सबसे पहले current affairs देखने के लिए आप हमारे चैनल को फॉलो कर सकते हैं। हम लोग यहाँ पर दिन भर की current affairs को सबसे पहले डिस्कस कर लेते हैं। यही सब current affairs आपको अगले दिन मैक्सिमम चैनल पर देखने को मिल जाती है। तो सबसे पहले current affairs देखने के लिए चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें। शुरुआत करते हैं आज की करंट अफेयर की हमारे पहले क्वेश्चन के साथ। हमारा आज का पहला क्वेश्चन है कि जुलाई 2020 में राजीव स्वरूप को किस राज्य में मुख्य सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है? राजीव स्वरूप जी किस राज्य के मुख्य सचिव बनाए गए हैं अभी रिसेंटली, ये हमें बताना है। इसका सही आंसर ऑप्शन डी वाला है, यानी कि राजस्थान। अभी रिसेंटली राजस्थान के मुख्य सचिव बनाए गए हैं राजीव स्वरूप जी। इससे पहले राजस्थान के मुख्य सचिव जिनका नाम जो थे उनका नाम है डीबी गुप्ता। तो डीबी गुप्ता लगभग तीन महीने बाद रिटायर होने वाले थे, लेकिन इनको जो है इनके रिटायरमेंट से पहले ही इनके पद से हटा दिया गया है और राजीव स्वरूप जी को नया मुख्य सचिव बनाया गया है राजस्थान का। राजस्थान की अगर हम बात करते हैं तो राजस्थान की राजधानी जयपुर है, राज्यपाल यहाँ के कलराज मिश्र हैं और मुख्यमंत्री हैं अशोक गहलोत। अगर मैं आपको राजस्थान ले चलूँ तो राजस्थान में हमें देखना है कि राजस्थान की जो सीमा है वो भारत के कौन-कौन से अन्य राज्यों से स्पर्श होती है। तो राजस्थान की सीमा गुजरात से लगी हुई है, इसी तरीके से मध्य प्रदेश से लगी हुई है, साथ ही साथ उत्तर प्रदेश के साथ लगती है राजस्थान की सीमा, हरियाणा के साथ लगती है और पंजाब के साथ भी मध्य प्रदेश की सॉरी गुजरात राजस्थान की सीमा लगी हुई है। इसके अलावा पाकिस्तान के साथ काफ़ी ज़्यादा जो है ये सीमा साझा करता है राजस्थान। ठीक है, चलिए इसके बाद बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड की कि जुलाई 2020 में मिशन वृक्षारोपण 2020 किस राज्य में शुरू किया गया। मिशन वृक्षारोपण 2020 की अभी शुरुआत हुई है उत्तर प्रदेश में, यानी कि ऑप्शन ए वाला यहाँ पर से बिल्कुल सही है। गुरु गुरु पूर्णिमा के दिन जो है यहाँ पर वृक्षारोपण किए गए पूरे राज्य में, तो ये आप यहाँ से याद रखिएगा। मिशन वृक्षारोपण अभियान जो है वो उत्तर प्रदेश में किया गया। उत्तर प्रदेश की राजधानी जो है वो है लखनऊ। जिले हैं उत्तर प्रदेश में 75। मुख्यमंत्री आप सभी लोग जानते होंगे योगी आदित्यनाथ और राज्यपाल हैं आनंदीबेन पटेल। अगर मैं आपको उत्तर प्रदेश दिखाऊं तो ये देखिए उत्तर प्रदेश, यहाँ पर से हमेशा एग्जाम में यही पूछा जाता है कि ये जो सीमाएं होती हैं इनके बारे में अक्सर पूछा जाता है, तो ध्यान रखिएगा कि उत्तर प्रदेश की सीमा मध्य प्रदेश के साथ लगी हुई है, राजस्थान के साथ लगती है, हरियाणा और दिल्ली के साथ लगी हुई है उत्तर प्रदेश की सीमा। इसी तरीके से उत्तराखंड के साथ लगी हुई है, साथ ही साथ हिमाचल प्रदेश के साथ लगी हुई है। इधर से देखेंगे तो बिहार और छत्तीसगढ़ के साथ भी उत्तर प्रदेश की सीमा लगी हुई है। अगर आप यहाँ पर से देखेंगे तो झारखंड के साथ भी जो है थोड़ा सा सीमा उत्तर प्रदेश की लगती है। बाकी एक अंतर्राष्ट्रीय सीमा है जो कि नेपाल की है, तो नेपाल के साथ भी जो है उत्तर प्रदेश जो है सीमा साझा करता है।
इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्ड है कि किस शहर में दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम बनेगा। One of the most important question है ये हमारा। आ, दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम बनेगा जयपुर में। जयपुर पड़ता है राजस्थान में, तो याद रखिएगा कि राजस्थान के जयपुर में दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम बनेगा, जो कि लगभग 100 एकड़ में बनाया जाएगा 350 करोड़ रुपए की लागत से। भारत में ही सबसे बड़ा जो है क्रिकेट स्टेडियम है विश्व का, ठीक है, विश्व का सबसे बड़ा जो क्रिकेट स्टेडियम है वो भारत में ही है। उसका नाम है मोटेरा क्रिकेट स्टेडियम, जो कि अहमदाबाद में स्थित है। हालांकि इसका जो है अभी उद्घाटन नहीं हुआ है, लेकिन ये जो है सबसे बड़ा, विश्व का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम है, स्टेडियम है, ठीक है, मोटेरा क्रिकेट स्टेडियम। और उसके बाद दूसरे नंबर पे आता है ऑस्ट्रेलिया का मेलबर्न स्टेडियम। तो अब यहाँ पर तीसरा जो क्रिकेट स्टेडियम होगा सबसे बड़ा, उसकी स्थापना जयपुर में की जाएगी, ठीक है। तो दुनिया के जो दो सबसे बड़े स्टेडियम होंगे वो भारत में होंगे, ठीक है। एक तो होगा मोटेरा क्रिकेट स्टेडियम, दूसरा बन जाएगा जो जयपुर में स्थापित होगा, ठीक है। इसका नाम क्या रखा जाएगा वो तो हम आने वाले टाइम में देखेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है हमारा कि जुलाई 2020 में निम्नलिखित में से किसने वर्चुअल रेस अक्रॉस अमेरिका 2020 को पूरा किया है। एक रेस है virtual race, sorry race across America, ठीक है, ये हर साल आयोजित की जाती है। इसको हम लोग राम भी बोलते हैं, यहाँ विराम लिखा हुआ है, ये इसलिए लिखा हुआ है क्योंकि ये वर्चुअली इस बार आयोजित किया गया था, तो आगे से वी लगा हुआ है, ठीक है। तो ये जो रेस है इसको पूरा करने वाले जो पहले भारतीय हैं उनका नाम है भरत पन्नू, ठीक है। याद रखिएगा भारत पन्नू नहीं है, भरत पन्नू है, कहीं कहीं पर ये भारत पन्नू भी लिखा गया है। तो ये भरत पन्नू हैं जिन्होंने इंडोर 4000 किलोमीटर पैदल चलाकर जो है वर्चुअल मंच पर जो आयोजित हुई थी ये रेस, रेस अक्रॉस अमेरिका, इसको पूरा किया है, ठीक है। Race across America, R A A M ही इसको बोला जाता है, लेकिन क्योंकि इस बार ये वर्चुअली आयोजित की गई थी तो इसलिए आगे से वी लग गया, तो ये, ये हो जाएगा, ठीक है। ये याद रखिएगा कि साइकिलिंग में जो ये रेस होती है, रेस अक्रॉस अमेरिका, ठीक है, उसी का ये मतलब ये आर ए ए एम का फुल फॉर्म ये लिखा हुआ है। तो ये सबसे मुश्किल रेस में से जो है एक गिनी जाती है, क्योंकि कोरोना वायरस की वजह से दुनिया भर में इस वक्त जितने कार्यक्रम हो रहे हैं ज़्यादातर वो सब वर्चुअली आयोजित किए जा रहे हैं। तो इस बार ये भी जो है वर्चुअली ही आयोजित किया गया था। कर्नल पन्नू ने इस रेस को 12 दिन में पूरा किया है, ठीक है। तो आप याद रख सकते हैं 4000 किलोमीटर की ये रेस थी। तो वैसे जब ये रेस रियल में होती है तो इसमें मतलब पूरे कह सकते हो कि पहाड़ी इलाका, पठारों से, मैदानों से मतलब होते हुए काफ़ी लंबी रेस होती है ये, ठीक है। लेकिन इस बार क्योंकि इसको वर्चुअली आयोजित किया गया था, जैसा आपने आप जब जिम में जाते तो वहाँ साइकिल रखी होती है ना, एक ही जगह पे रख, साइकिल रहती है लेकिन आप पैडल मारते रहते हो, तो उसी तरीके का मतलब ये भी उसी तरीके से हुआ था कि आपको पैडल मारना है, उसमें पूरा जो है डिस्टेंस दिखाई जाएगी कि कितने डिस्टेंस जो है आपने कवर कर ली है, ठीक है। तो 4000 किलोमीटर का सफ़र तय करने में आप कह सकते हो इनको 12 दिन लग गए। चलिए क्वेश्चन नंबर पांचवा है कि ये निम्नलिखित में से किस राज्य के पर्यटन बोर्ड ने इंतज़ार आपका सोशल मीडिया मीडिया अभियान शुरू किया है। इंतज़ार आपका नामक जो सोशल मीडिया अभियान है वो मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा अभी रिसेंटली शुरू किया गया है। मध्य प्रदेश के पर्यटन बोर्ड ने इसको शुरू किया है। मध्य प्रदेश और उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, इस ये कुछ ऐसे राज्य हैं जो कि पर्यटन पे बहुत ज़्यादा निर्भर हैं, ठीक है। तो मध्य प्रदेश में एक अभियान चलाया गया है ताकि जो पर्यटक हैं उनको आकर्षित किया जाए, उनको बुलाया जाए कि आप आओ हमारे यहाँ पर, ठीक है। इंतज़ार आपका ये सोशल मीडिया अभियान है जिसमें कि मध्य प्रदेश के जो जितने भी पर्यटन स्थल हैं उनके बारे में मतलब बताया जाएगा और लोगों को बोला जाएगा कि आप इन सबको देखने आइए, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर छठा है कि निम्नलिखित में से किस देश में पिछले दो महीने में 350 से अधिक हाथियों की रहस्यमय तरीके से मौत हो गई है। ये काफ़ी ज़्यादा चर्चा में है इस वक्त टॉपिक। अभी रिसेंटली बोत्सवाना में 350 से अधिक हाथियों की रहस्यमय तरीके से मौत हो गई है। ये जो हाथी है ये जहाँ पर मतलब इन हाथियों की मौत हुई है वो एरिया पड़ता है ओकावांगो डेल्टा, ठीक है, ओकावांगो डेल्टा पड़ता है। तो जहाँ पर इन हाथियों की मौत हुई है, ये एरिया ऐसा एरिया है जहाँ पर सबसे ज़्यादा हाथी पाए जाते हैं। तो अभी एक ऐसी घटना हुई है जिसमें कि लगातार पिछले दो महीने से यहाँ पर हाथियों की मौत हो रही है। इंटरेस्टिंग बात यह है कि, कि जितने भी हाथी जो मरते हैं वो जब मरते हैं तो मतलब मैक्सिमम टाइम ऐसा होता है कि उनका शिकार किया जाता है उनके दांतों के लिए, इसी वजह से उनको मतलब जो है वो मर मर जाते हैं। आ, लेकिन इस केस में ऐसा देखा गया है कि जो हाथी हैं वो रहस्यमय तरीके से मर रहे हैं और उनके दांत मतलब सुरक्षित हैं, उनके दांतों को कोई ले जा नहीं रहा। तो ये कहा जा सकता है कि इनको मारा नहीं जा रहा है किसी शिकारी के द्वारा, लेकिन ये मर रहे हैं। क्यों मर रहे हैं ये एक जांच का विषय है यहाँ पर, और काफ़ी ज़्यादा जो है मतलब ये चिंता का विषय भी है क्योंकि लगातार हाथियों की जो है यहाँ पर मौत होती जा रही है और इस इलाके में जगह जगह आपको हाथी मरे हुए मिल जाएंगे। तो पिछले दो महीने में 350 से अधिक हाथियों की यहाँ पर रहस्यमय तरीके से मौत हो गई है, वो भी तब जब इस इलाके में अभी फ़िलहाल में पर्याप्त मात्रा में पानी है हाथियों के लिए, ठीक है। तो ये भी नहीं कह सकते हो कि भूख और प्यास की वजह से वो मरे होंगे। बोत्सवाना की अगर बात करते हैं तो यहाँ की राजधानी राजधानी गबारोनी है और यहाँ की जो मुद्रा है वो है पुला। तो मैं आपको बोत्सवाना ले चलता हूँ जहाँ पर हाथियों की मौत हुई है। ये अपना इंडिया है और अगर आप ये देखेंगे जिम्बाब्वे के बगल में तो ये बोत्सवाना है, तो यहीं पर ये घटना हुई है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सातवां है कि हाल ही में केंद्र सरकार ने किस राज्य में आत्मनिर्भर भारत कार्यक्रम के अंतर्गत फूड पार्कों के ढांचागत सुधार ढांचागत सुधार हेतु चार हज़ार करोड़ रुपए की राशि मंजूर की है। इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी वाला, यानी कि कर्नाटक में। अभी रिसेंटली कर्नाटक सरकार कर्नाटक में आत्मनिर्भर जो कार्यक्रम है केंद्र सरकार का, उसके तहत चार हज़ार रुपये जो है आवंटित किए गए हैं आंध्र प्रदेश सरकार को, ताकि आंध्र प्रदेश में जितने भी फूड पार्क हैं उनको आधुनिक बनाया जाए, वहाँ पर मतलब जो है सुधार किए जाएँ उन फूड पार्कों में, ठीक है।
चलिए इसके बाद बात करते हैं क्वेश्चन नंबर आठवें की कि जुलाई 2020 में केंद्र सरकार ने सिख फॉर जस्टिस की कितनी वेबसाइटों को ब्लॉक कर दिया है। सिख फॉर जस्टिस की अभी रिसेंटली 40 वेबसाइटों को ब्लॉक कर दिया है केंद्र सरकार ने। तो यहाँ पर सी वाला बिल्कुल सही हो जाएगा। ये जो सिख फॉर जस्टिस है बेसिकली ये खालिस्तान समर्थन करने वाला एक संगठन है, ठीक है। हाँ, बेस आप सभी लोग जानते हैं कि कुछ ऐसे आ, मतलब खालिस्तानी ऐसे कुछ ऐसे लोग हैं जो कि चाहते हैं कि सिखों के लिए एक अलग देश बने, तो वो खालिस्तान की मांग करते हैं, ठीक है। तो सरकार जो है इन पे लगातार अलग-अलग तरीके से पाबंदियां लगाती है। तो अभी 40 वेबसाइट जो है इनकी ब्लॉक कर दी गई हैं परमानेंट। इन वेबसाइटों के ज़रिए ही ये खालिस्तान के जो है मतलब बारे में दुनिया भर की चीज़ें लिखते थे और अपना समर्थन जुटाते थे। चलिए इसके बाद बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की कि जुलाई 2020 में निम्नलिखित में से किसके द्वारा भारत का पहला social media app Elements launch किया गया है। एलिमेंट्स नामक जो ऐप है वो अभी रिसेंटली हमारे उपराष्ट्रपति श्री एम वेंकैया नायडू जी के द्वारा लॉन्च किया गया है, यानी कि ऑप्शन बी वाला यहाँ पर से बिल्कुल सही है। तो ऐप का नाम जरूर याद रखिएगा, एलिमेंट्स जो है इस ऐप का नाम है। ये भारत का पहला अपना सोशल मीडिया ऐप है। इसके द्वारा आप वीडियो चैटिंग कर सकते हैं, ऑडियो जो है चैट कर सकते हैं और इसमें जो है टोटल आपको आठ भाषाएं सपोर्ट कर सकता है ये, यानी कि आठ भाषाओं में आप इस ऐप को इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसमें अंग्रेजी, स्पेनिश, हिंदी, मराठी, बंगाली, तमिल, तेलुगु, मलयालम, कन्नड़ और गुजराती भाषाएँ हैं। इसके अलावा आप इसी ऐप में ई कॉमर्स की भी सुविधा आपको दी रख, दे रखी है, तो इसीलिए जो है आप इस ऐप के माध्यम से शॉपिंग भी कर सकते हैं, ठीक है। तो ये ऐप आप डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से, या फिर आईफोन अगर आप इस्तेमाल कर रहे हैं तो आईफोन का जो स्टोर है ऐप का, ऐप स्टोर, वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। एलिमेंट्स जो है इस ऐप का नाम है, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर दसवां है कि जुलाई 2020 में निम्नलिखित में से किस पुरुष खिलाड़ी को दक्षिण अफ्रीका का cricketer of the year award से सम्मानित किया गया है। दक्षिण अफ्रीका के cricketer of the year award से कौन से पुरुष खिलाड़ी सम्मानित किए गए हैं? इसका सही आंसर ऑप्शन डी वाला है, यानी कि क्विंटन डिकॉक। अभी रिसेंटली क्विंटन डिकॉक को cricketer of the year award से सम्मानित किया गया है दक्षिण अफ्रीका में। तो ये चीज़ आप यहाँ से ध्यान रखना चाहिए आपको। याद रखिएगा कि डिकॉक इस पुरस्कार को प्राप्त दूसरी बार प्राप्त करने वाले अब दक्षिण अफ्रीका के छठे खिलाड़ी हैं। मतलब अभी तक दक्षिण अफ्रीका के छः खिलाड़ी ऐसे हो चुके हैं जिनको दो बार जो है क्रिकेटर ऑफ द ईयर का अवार्ड दिया गया है। इससे पहले डिकॉक को 2017 में भी क्रिकेटर ऑफ द ईयर का अवार्ड दिया गया था। वहीं अगर हम महिलाओं की बात करते हैं तो महिलाओं में लॉरा वोलवार्ट को ये अवार्ड दिया गया है, ठीक है, यानी कि क्रिकेटर ऑफ द ईयर का जो अवार्ड दिया गया है महिलाओं में वो लॉरा वोलवार्ट को दिया गया है। तो ये आपको यहाँ से ध्यान रखना होगा।
क्वेश्चन नंबर ग्यारहवां है कि overdraft saving the Indian saver नामक पुस्तक के लेखक कौन है? Overdraft saving the Indian saver नामक पुस्तक के जो लेखक हैं उनका नाम है उर्जित पटेल, जो कि आरबीआई के पूर्व गवर्नर हैं। उनके द्वारा इस पुस्तक को लिखा गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि इस पुस्तक को हार्पर कॉलिंस इंडिया ने प्रकाशित किया है और जुलाई 2020 में ये रिलीज़ हो जाएगी। ठीक है, तो यहाँ पर से जब एग्जाम में पूछा जाएगा तो डायरेक्ट जो है राइटर का नाम आपसे पूछा जा सकता है कि overdraft, overdraft saving the Indian saver नामक जो बुक है वो कौन, जो उसका राइटर कौन है, तो याद रखिएगा आरबीआई के पूर्व गवर्नर उर्जित पटेल जो है इसके लेखक हैं। क्वेश्चन नंबर बारहवां है कि निम्नलिखित में से कहाँ पर e learning portal LEAD launch किया गया है। लीड नामक जो ई लर्निंग पोर्टल है वो अभी रिसेंटली दिल्ली सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया है, यानी कि ऑप्शन ए वाला यहाँ पर से बिल्कुल सही है। यहाँ पर से आपको फुल फॉर्म भी पता होनी चाहिए लीड की। लीड की फुल फॉर्म है learning through e resource made accessible for Delhi. तो ये हमें यहाँ से ध्यान रखना होगा कि ये जो लीड है इसका फुल फॉर्म क्या रखा गया है। इसमें दिल्ली सरकार ने कक्षा एक से कक्षा बारह तक के जो छात्र हैं उनके लिए सभी शिक्षण सामग्री इसमें शामिल कर रखी है, जिसमें कि एन सी आर टी जो बुक्स हैं उनकी, उनके मतलब पूरा जो कोर्स है वो इसमें डाला गया है। इसके अलावा सी बी एस ई का पूरा कोर्स इसके अंतर्गत डाला गया है और भी अलग-अलग स्टेट बोर्ड के इसमें मतलब बहुत से जो है कोर्स तैयार किए गए हैं। तो इस पोर्टल में आपको वो सभी चीज़ें मिल जाएंगी। तो याद रखिएगा कि लीड नाम का जो पोर्टल है वो दिल्ली सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया है। दिल्ली के जो उपराज्यपाल हैं, क्योंकि ये केंद्र शासित प्रदेश है तो यहाँ पर एलजी होंगे, लेफ्टिनेंट जन गवर्नर, तो उपराज्यपाल जो यहाँ के हैं वो हैं अनिल बैजल और मुख्यमंत्री हैं अरविंद केजरीवाल। ठीक है, अब बात करते हैं आपके लिए मैंने जो लास्ट वीडियो में आपको क्वेश्चन दिया था वो आपसे मैंने पूछा था कि सहकार मित्र योजना को लॉन्च किया गया, ये किसके द्वारा मतलब लॉन्च किया गया है अभी रिसेंटली सहकार मित्र योजना को। तो इसका जो सही आंसर था वो था ऑप्शन बी वाला, यानी कि नरेंद्र सिंह तोमर। ये केंद्रीय कृषि मंत्री हैं और इन्हीं के द्वारा सहकार मित्र योजना को लॉन्च किया गया था। ठीक है, चलिए अब बात करते हैं आपके लिए आज के प्रश्न की। इस प्रश्न का उत्तर आप कमेंट करके बता सकते हैं। आपके लिए आज का प्रश्न है कि जुलाई 2020 में किस देश के प्रधानमंत्री एडवर्ड फिलिप ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। एडवर्ड फिलिप किस देश के प्रधानमंत्री थे जिन्होंने अभी रिसेंटली अपने पद से इस्तीफा दिया है, ये कमेंट करके आप बता सकते हैं। थैंक यू सो मच इस वीडियो को देखने के लिए। आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद।